नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी Designer Blouse. जैसे आप लोग बोल रहे हैं Designer Blouse बताइए, तो आज मैं आपको Designer Blouse बताऊंगी, कटिंग एंड स्टिचिंग। तो देखिए हमारा ये अस्तर है और ये हमारा कपड़ा है। तो सबसे पहले हम ब्लाउज का अच्छे से नाप लेंगे। तो ये कपड़े को अलग रखेंगे और ब्लाउज का नाप लेंगे। अब देखिए हमें इसकी यहाँ से चेस्ट का नाप लेना है। तो इसकी जैसे आप लोग बोल रहे हैं 32 चेस्ट, तो यहाँ पे 16 इंच है और लंबाई ब्लाउज की लंबाई है वो 13 इंच है। ब्लाउज की लंबाई 13 इंच है और चेस्ट है 32। तो कपड़े को पहले हम डबल कर लेंगे। अब देखिए 32 चेस्ट है तो पहले हम यहाँ पे 16 इंच लेके और निशान लगा लेंगे। ये हमारी चेस्ट हो गई। अब हम यहाँ पे ले लेंगे 2 या 3 इंच सिलाई के लिए। 3 इंच ले रहे हैं हम गुंजाइश। दोनों साइड हम 1.5-1.5 इंच कपड़े को दबाएंगे। अब ये कपड़े को लंबाई में डबल कर लेंगे इस तरीके से। अब देखिए जैसे हमारी 13 इंच लंबाई है तो 14 इंच ले लेंगे लंबाई। 1 इंच हमें हमेशा 1 इंच पीछे का पल्ला ज़्यादा लेना है। तो देखिए इसको हम ऐसे करेंगे। अब देखिए ध्यान से देखिए, इस तरीके से हमने इसको ऐसे कर लिया। यहाँ तक हमारी ये लंबाई हो गई पीछे की। अब देखिए पीछे की लंबाई से हमें आगे की लंबाई लेनी है 1.5 इंच ज़्यादा। पीछे की हमारी 14 है तो आगे की हमारी 15.5 इंच है, क्योंकि आगे की साइड हम प्लेट डालेंगे और तीरा लगाएंगे इसलिए। अब यहाँ पे हम शोल्डर लेंगे 5.5 इंच, आरोमल लेंगे 6 इंच। यहाँ पे हमने गोलाई का निशान लगा लिया, आधा इंच की दूरी है। आरोमल की कटिंग हो गई। अब पीछे का पल्लर अलग कर लेंगे। पीछे का बुकरम का बनेगा तो इसकी कटिंग हम बाद में करेंगे स्टिचिंग पे। अब आगे के पल्लर में हमें क्या करना है, आधा इंच यहाँ से कटिंग करनी है। अब 2.5 इंच लेंगे हम गले की चौड़ाई और गले की लंबाई लेंगे 6 इंच। अगर आप लंबाई ज़्यादा रखना चाहते हैं तो 7 इंच भी ले सकते हैं, इससे ज़्यादा ना लें। यहाँ पे हमने गोलाई का निशान लगा के गले की कटिंग कर लेंगे। अब तीरे का निशान लगाएंगे हम यहाँ पे 13 इंच पे सीधा निशान। उसके बाद यहाँ पे हम ऊपर की साइड ले जाएंगे तो 1.5 इंच लेंगे ऊपर की साइड, इसको ऐसे।
आप 1 इंच भी ले सकते हैं, अगर आप थोड़ा सा कम कम यहाँ पे रखना चाहते हैं तो 1 इंच पे भी निशान लगा सकते हैं। इसको अलग कर लेंगे तीरे को और यहाँ से आधा इंच कट कर लेंगे, क्योंकि इसमें प्लेट डालेंगे तो इसलिए हमें ये तीरा थोड़ा छोटा चाहिए। अब इसको भी यहाँ से अलग। अब लगाएंगे हम टक्स का निशान। 9.5 इंच पे हम ये टक्स का निशान लगाएंगे, 9 इंच और आधा इंच। अब हम यहाँ पे निकाल लेंगे अपनी फिटिंग का कपड़ा 8 इंच। जो हमारा फिटिंग का कपड़ा है वो 8 इंच है, तो 8 इंच का आधा करेंगे तो यहाँ पे आएगा 4 इंच। नीचे की साइड हमारी प्लेट आएगी वो 4 इंच पे आएगी और 8 इंच है, इसका आधा किया तो 4 इंच। अब हम यहाँ पे गहराई में प्लेट को डालेंगे इस तरीके से। अब इसके बराबर हमारी ये प्लेट रहेगी गले वाली। इसके बाद यहाँ पे 2 इंच ऊपर। अब आरोमल की प्लेट डालेंगे हम यहाँ पे 6.5 इंच पे। अब देखिए जैसे आप लोग बोल रहे हैं लंबाई, प्लेट की लंबाई हमें कितनी रखनी है, हमें इतनी दूर दूर रखनी है, 2 इंच दूरी, 2 इंच की दूरी होनी चाहिए प्लेट की। इसको भी 2 इंच दूर रखना है, तो हमें यहाँ पे 2-2 इंच की दूरी रखनी है, पास पास में प्लेटें नहीं डालनी है, बस इतना ध्यान रखना है 2-2 इंच दूर रहें, पास के पास में रहेगी तो वो फिटिंग अच्छी नहीं आएगी। तो ये प्लेटें हो गई। अब कैंची के कट लगा लेंगे, इससे क्या है दूसरी साइड भी अच्छे से निशान लग जाएंगे। अब इसके बाद हम दूसरी साइड ऐसे इस तरीके से निशान लगा लेंगे। अब अच्छे से निशान लग गए। अब बाजू की कटिंग करेंगे। अब इसकी जो बाजू की लंबाई है वो 3 इंच है। अब कपड़े को हम ऐसे लंबाई में डबल कर रहे हैं क्योंकि यहाँ से हम चौड़ाई का कपड़ा बचा लेंगे, वो पीछे गले के काम आएगा। जब हम पीछे गला बनाएंगे तो उसके लिए हमें चौखूटा कपड़ा चाहिए। तो यहाँ पे हम लेंगे 18 इंच कपड़े की चौड़ाई। अब ये कपड़े की लंबाई होनी चाहिए 4 इंच, क्योंकि 3 इंच की हमें बाजू चाहिए तैयार और ये कपड़े की हमें 4 इंच की चौड़ाई लेनी है। तो ये कपड़े को हम ऐसे डबल करेंगे। अब यहाँ पे हम 4 इंच ले लेंगे इस तरीके से। बाकी कपड़े को हमने काट लिया। अब ये हमारी यहाँ पे कपड़े की जो लंबाई है वो 4 इंच है। अब कटिंग करेंगे तो हम यहाँ पे 2 इंच लेंगे। अब इसको देखिए ऐसे ले जाना है ऊपर की साइड हमें ऐसे, और ये हमारी मोरी है।
अब ये बाजू हो गई, दोनों बाजू आ गई। अब जो हमारा साड़ी का कपड़ा है उसके ऊपर इसको रख लेंगे अच्छे से। देखिए यहाँ पे बाजू का कपड़ा है तो कपड़े को डबल करके रखना है। यहाँ पे रखेंगे पीछे का पल्लर जो बंद वाली साइड है, और यहाँ पे आगे का, और नीचे तीर आ जाएगा। तो कपड़े को थोड़ा सा हमें बड़ा ही काटना है क्योंकि साड़ी का कपड़ा है तो थोड़ा सा सरकता है। अब ये आगे का हो गया। अब इसमें से तीरा निकाल लेंगे। तीरे को हम ऐसे रखेंगे। इसको भी हमें थोड़ा सा बड़ा ही काटना है। अब ये बाजू को अलग अलग करके निकालेंगे। इसको रखेंगे, पहले बीच में निशान लगा लेंगे क्योंकि ये फूल हमारा बीच में आएगा। अब हम यहाँ पे इसको अच्छे से जोड़ लेंगे। पहले सिलाई लगाएंगे, उसके बाद इसको अंदर की साइड दबा के और ऐसे करके फिर सिलाई लगाएंगे। फिर साड़ी के कपड़े की कटिंग करेंगे अस्तर के बराबर। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। और जो डिज़ाइन का गला है पीछे का वो मैं स्टिचिंग में बताऊंगी अगली वीडियो में, क्योंकि फिर वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी। और भी अगर आपको Designer Blouse सीखनी है तो आप प्लीज़ हमारे चैनल में देख लें। वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi चैनल, उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद ऊपर लिख के आएगा वीडियो, फिर उस पर क्लिक कीजिए तो पूरा चैनल आ जाएगा। तो इसकी स्टिचिंग मैं अगली वीडियो में बताऊंगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमें नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।